हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आप सबका स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Barbados T10 की जो मैच है VOY vs SET की 10 dream11 की विनिंग टीम्स दिखाने वाला हूँ। जैसे कि सबसे पहले तो मैंने मैच को आपको हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, नीचे भी क्रिएटर टीम का ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही साथ आप माई टीम पर जाके भी क्रिएटर टीम कर सकते हैं और यहाँ पे जाके मल्टीपल्स टीम बनाना थोड़ा आसान होता है। और जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे कि मैं 10 टीम्स वहाँ पे ऑलरेडी बना के रख चुका हूँ, तो ऑफकोर्स मैं उसी पे क्लिक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, एक एक करके सभी किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो काफ़ी मज़ेदार वीडियो रहने वाला है, अंत तक जरूर देखिए। साथ ही साथ चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। माई टीम पर क्लिक करके पहली टीम आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं, एक बात सबसे पहले बताना जरूरी है कि यहाँ पर डी रिचर्ड्स, जी हाँ दोस्तों, ये एक ही कीपर Playing XI में शामिल था लास्ट टाइम में, तो इसीलिए हमारे पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, तो ये हमारे पास हर बार रहने वाला। अब बात करते हैं बैटिंग की, तो के विकम को लेंगे हम, उसके बाद ए स्प्रिंगर को लेंगे और आर वॉरेल को लेंगे। तो इस तरह से तीन बल्लेबाज इस टीम में हमारे पास रहने वाले हैं। उसके बाद डी स्मिथ रहेंगे, के एल एन रहेंगे और एस मार्शल भी यहाँ पर रहेंगे, मतलब तीन ऑलराउंडर भी हमारे पास रहेंगे। अब यहाँ पर मज़ेदार बात यह है कि मेरे पास चार गेंदबाज रहने वाले हैं पहले ही टीम में। यहाँ पर देख सकते हैं डी डिपेजा, अलेक्जेंडर, जेड क्रेलिक, ट्रेलिक और डी कैम्बरेट। इस तरह से चार गेंदबाज मेरे पास रहने वाले हैं जो कि बढ़िया साबित हो सकते हैं और परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है अभी तक। तो इस टीम का कैप्टन मार्शल और वाइस कैप्टन डी स्मिथ को बनाएंगे, दोनों बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं फिलहाल, देख सकते हैं आप। तो इसीलिए इन दोनों पर आज कैप्टन और वाइस कैप्टन आप ज़रूर भरोसा कर सकते हैं। लेकिन इतना ही कहूँगा, उल्टा करना चाहे तो उल्टा कर सकते हैं, मतलब कप्तान को वाइस कैप्टन और वाइस कैप्टन को कप्तान भी बना सकते हैं, या फिर इस टीम में नहीं बना पाए तो 10 से ज़्यादा टीम में बनाते हैं तो वहाँ पे कर लीजिएगा। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं। दोस्तों दूसरी टीम दिखाने से पहले ज़रूर कहूँगा वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, आपका एक लाइक काफ़ी बढ़िया मोटिवेशन का साधन बनता है, तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए। दूसरी टीम पर चलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने फिर से डी रिचर्ड को तो लेना है, ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। उसके बाद मेरे पास अब इस बार पांच बल्लेबाज है, के विखम, स्प्रिंगर, एल बाब को लूँगा मैं इसके इस बार इस बार आर वॉरेल और वी वेलकम, इनको भी मैं इस टीम में रखूँगा। तो इस तरह से पांच बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले हैं जो कि आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकते हैं। उसके बाद ऑलराउंडर में भी मेरे पास कमी नहीं है, डी स्मिथ, के एल एन और एस मार्शल, इस तरह से तीन ऑलराउंडर फिर से मेरे पास रहने वाले हैं। गेंदबाजी में अलेक्जेंडर और यहाँ पर कॉम्बेड्रेट को भी इस टीम में ज़रूर रखूँगा। तो इस तरह से दूसरी टीम भी हमारी काफ़ी अच्छी हो चुकी है। यहाँ पर के एल एन को कैप्टन, मार्शल को, माफ कीजिएगा वॉरल को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। ये दोनों भी काफ़ी बढ़िया है, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है तो एक अच्छा खासा बैट्समैन है, तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है और आपको ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। दोस्तों ये टीम भी आपके लिए अच्छी है, पहली टीम भी अच्छी थी, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए, लेकिन आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। लेकिन अभी फ़िलहाल इस टीम को क्लोज कर लेते हैं। तीसरी टीम पर चलना है हमें। तीसरी टीम की अगर बात करूं तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, ऑफकोर्स कीपिंग में तो कोई चेंज नहीं रहने वाला डी रिचर्ड के अलावा। उधर यहाँ पर बैटिंग में मैंने थोड़ा अजीब फैसला लिया है, स्प्रिंगर, लैब और वॉरेल, इस तरह से तीन ही बल्लेबाज यहाँ पर लूंगा और तीनों एक टीम के हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ऑलराउंडर्स में आप देखेंगे डी स्मिथ, के स्टोल्ट, एलन और मार्शल, इस तरह से चार वो यहाँ पर ऑलराउंडर है। गेंदबाजी में अलेक्जेंडर, क्ले, क्लेर्क, क्लार्क और फिर से डी कार्मेट को इस टीम में रखूंगा। तो इस तरह से तीन गेंदबाज रहेंगे, लेकिन थोड़ी अलग टीम है। इस टीम का कैप्टन डी स्मिथ को बनाया है, अभी तक इनको कैप्टन नहीं बना पाया था, और के एल एन को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पर ये थोड़ी अलग टीम है तो मुझे लगता है ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना नहीं करना मैं आप पर छोड़ता हूँ। फिलहाल अभी इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और चौथी टीम पर हमें चलना है, किस तरह से हमने बनाई है। अब चौथी टीम की अगर बात करूँ तो मैं ज़रूर कहना चाहूँ कि मेरे पास डी रिचर्ड्स के साथ साथ यहाँ पर फिर से पांच बल्लेबाज रहने वाले हैं। यहाँ पर देखेंगे तो मेरे पास के Wickham, Springer, Worrell, D Smith और मार्शल, माफ कीजिएगा तीन ही बल्लेबाज है और दो ही ऑलराउंडर मेरे पास मौजूद रहने वाले हैं। क्योंकि मुझे अब थोड़ी अलग टीम भी बनानी होगी। डी स्मिथ और मार्शल दो ऑलराउंडर है, जिसकी वजह से मेरे पास पांच गेंदबाजों के ऑप्शन बने हैं। होल्डर को भी ले रहा हूँ, अलेक्जेंडर को ले रहा हूँ, करेंसी को ले रहा हूँ, जे क्लार्क को, कैरमत को फिर से यहाँ पर ले ले रहा हूँ। दोस्तों हर एक वो ऑप्शन आपको देना चाहता हूँ जिससे आप ग्रैंड लीग जीत सके। तो इसीलिए कहीं ना कहीं कुछ टीमों में मैंने काफ़ी रिस्क लिए हैं, कुछ अलग प्लेयर लिए हैं, हटके प्लेयर लेने की कोशिश की है या फिर कुछ अजीब करने की कोशिश की है, कुछ टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन रिस्क किए। तो कहीं ना कहीं मैं इसलिए ऐसा कर रहा हूँ क्योंकि दोस्तों थोड़ा अगर रिस्क लेंगे तभी आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, वरना आपके ग्रैंड लीग जीतने के चांसेस काफ़ी कम रह जाते हैं, तो इसीलिए ऐसा मैंने किया है। फिर भी यहाँ पर देख सकते हैं मैंने वॉरल को कैप्टन, मार्शल को वाइस कैप्टन बनाया। उल्टा करना चाहे तो ऑफकोर्स आप कर सकते हैं और ऐसे भी रख सकते हैं क्योंकि बढ़िया है दोनों के दोनों, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर, एक अच्छा खासा बैट्समैन है, तो आप ज़रूर दोनों पर भरोसा कर सकते हैं। चलिए दोस्तों ये भी टीम अच्छी खासी है, लेकिन इसे मैं ग्रैंड लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आपको लगता है कि स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी है तो आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। तो अच्छी खासी टीम है, इसे क्लोज कर लेते हैं, पांचवी टीम पर चलते हैं। अब पांचवी टीम और भी अलग रहने वाली है, देख सकते हैं यहाँ पर रिचर्ड तो रहेंगे ही, उसके अलावा विकम, स्प्रिंगर, वॉरेल और ऑस्टिन, इस तरह से चार अलग, मतलब तीन तो वही है लेकिन एक और अलग बैट्समैन मैंने लेने की कोशिश की है। आ, हो सकता है काफ़ी फायदेमंद साबित हो सके ये बैट्समैन, जिससे काफ़ी फ़ायदा होगा। और उसके बाद डी स्मिथ, एलन जोन्स को यहाँ पर लिया, मार्शल, मतलब यहाँ पर भी एक चेंज मैंने कर लिया है, थोड़ा सा अलग चेंज है। लेकिन दोस्तों जो आप रिस्की प्लेयर लेते हैं ना, वो अगर चल जाता है ना तो आपको ग्रैंड लीग जीतने से कोई नहीं रोक सकता। इसके बाद डी डेपेंजा और क्लार्क, इस तरह से दो गेंदबाज मेरे पास ऑफकोर्स फिर से रहने वाले हैं। यहाँ पर अगर देखें तो क्लार्क का भी इतना बुरा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने इन पर भरोसा किया है एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन इनको चूज किया है। लेकिन हम इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन इसीलिए चूज करेंगे क्योंकि अगर ये दोनों सच में अच्छा कर जाएंगे तो ग्रैंड लीग जीतने से आपको कोई नहीं रोक सकता। फिलहाल ये टीम भी काफ़ी बढ़िया लग रही है, मुझे तो काफ़ी अच्छी लग रही है, सबसे बढ़िया मुझे तो यही टीम लग रही है। ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो मुझे तो कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं और छठी टीम पर चलते हैं। छठी टीम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं रिचर्ड के साथ साथ यहाँ पर दो ही बल्लेबाज रखेंगे रखूंगा मैं, जे बुलेन और वॉरल, मतलब यहाँ पे भी थोड़े अलग बैट्समैन ले लिए मैंने। उसके बाद डी स्मिथ, केस्टोन और यहाँ पर मार्शल, फिर से तीन ही यहाँ पर मेरे पास रहने वाले ऑलराउंडर। फिर से अब मैं एक बार फिर से पांच गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ, जे वॉरेन वॉर्केन, डिपेजा, अलेक्जेंडर, कुमरेथ और क्लार्क, इस तरह से पांच यहाँ पर मैंने गेंदबाज फिर से ले लिए है जो कि बढ़िया और अच्छे साबित हो सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कैमरत को इस टीम का कैप्टन और डिपेंजा को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, दोनों बेस्ट है। और सबसे बड़ी बात है कि ज़्यादा लोगों ने इन पर भी भरोसा किया नहीं है, लेकिन परफॉर्मेंस इतना भी बुरा नहीं है कि आप इन पर भरोसा ही ना करें। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया है। आप भी इन दोनों पर भरोसा करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है।
चले दोस्तों, इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करे तो बेटर है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि अच्छी है स्मॉल लीग के लिए तो आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज करते हैं। सातवीं टीम हमें देख लेनी है। अब सातवीं टीम पर चलते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने रिचर्ड के साथ साथ यहाँ पर देख सकते हैं विकम, स्प्रिंगर, लैब, वॉरेल और वेलकम, इस तरह से पांच यहाँ पर फिर से बल्लेबाज मेरे पास रहने वाले हैं। ऑलराउंडर में मेरे पास एलेन, जोन्स और मार्शल तीन ही रहने वाले हैं। इस तरह से तीन और गेंदबाजी में दो होल्डर रहेंगे इस बार, और डिपेंजा को भी इस टीम में जरूर रखूंगा। तो इस तरह से ये भी टीम अच्छी खासी है। और सबसे बड़ी बात है स्प्रिंगर को कैप्टन और विकम को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, दोनों भी बेस्ट है। हालांकि परफॉर्मेंस मतलब बहुत ही बढ़िया भी नहीं, बहुत ख़राब भी नहीं है, लेकिन दोस्तों हम अगर इन पर भरोसा कर देते हैं और ये अच्छा कर जाते तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के देने वाले हैं और सचमुच ग्रैंड लीग जिता सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ऐसा किया है। तो चलिए दोस्तों, ये भी टीम काफ़ी बढ़िया है और आप इसे ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीग के लिए यूज़ तो कर सकते हैं, लेकिन सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं। आठवीं टीम हमें देख लेनी है। आठवीं टीम पर चलते हैं तो यहाँ पर मैंने रिचर्ड के साथ साथ देख सकते हैं यहाँ पर मैंने विकम, वॉरेल और वेलकम, इस तरह से तीन batsman, D Smith, Allen, Marshall और ग्रोवर्स ग्रोवर्सन ग्रोवंजर, इस तरह से चार ऑलराउंडर लिए, लेकिन एक काफ़ी ज़्यादा रिस्क है, लेकिन हो सकता है आज ये अच्छा परफॉर्मेंस करे। क्लार्क, स्प्रिंगर और कुमेरात ब्रात। तो इस तरह से यहाँ पर मैंने तीन गेंदबाज वापस ले लिए। तो चार काफ़ी बढ़िया है ये दोस्तों, और ये थोड़ी अलग और हटके टीम ज़रूर है, लेकिन ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए तो ज़रूर यूज कर सकते हैं। स्मॉल लीग के लिए यूज करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ। कैप्टन की और वाइस कैप्टन की बात करूँ तो विक्रम को अभी तक कहीं पे भी मैंने कैप्टन नहीं बनाया था, और साथ ही साथ यहाँ पर कुमेमत को भी यहाँ पर वाइस कैप्टन बनाना जा रहा हूँ मैं। दोनों बढ़िया है दोस्तों, आप एक आध टीम में ज़रूर इन दोनों पे भरोसा कर सकते हैं, एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन दाव लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और साथ ही साथ अब चलते हैं नौवीं टीम पर। जी हाँ दोस्तों, नौवीं टीम पर चलना है हमें। नौवीं टीम की बात करें तो यहाँ पर रिचर्ड्स के बाद विकम, स्प्रिंगर, वॉरल तीन अच्छे बैट्समैन रहेंगे हमारे पास। ग्रोवेसर, मार्शल, एलेन, डिस्मिथ फिर से चार ऑलराउंडर रहेंगे। गेंदबाजी में कुबेमत, ला क्लार्क और डिपेंजा, इस तरह से तीन ही गेंदबाज रहेंगे। तो इस तरह से ये भी टीम बढ़िया है और सबसे बड़ी बात है कि काफ़ी संतुलित लग रही है। तो इस तरह से इसीलिए मैंने ये टीम बनाई भी है। आप ज़रूर इस टीम को भी बड़ी लीग हो, ग्रैंड लीग हो, स्मॉल लीग हो, सभी लीगों के लिए यूज कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम मुझे नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी अगर आपको लगता है थोड़ा रिस्क है तो आप ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए यूज कर लीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए मत यूज कर कीजिएगा। यहाँ पर डी कॉम्बरेट को इस टीम का कैप्टन, तो वही रिचर्ड को वाइस कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं रिचर्ड को भी कैप्टन या वाइस कैप्टन अगर बना देते हैं, जो कि काफ़ी कम लोग रहेंगे, मेरे ख्याल से एक, एक परसेंट से भी कम है, तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करा के देंगे आपको। तो इसलिए मैंने ऐसा किया है। अगर आप ना भी करना चाहें तो आप ज़रूर किसी और को बना सकते हैं, कैप्टन भी और वाइस कैप्टन भी। मुझे लगता है ये टीम ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना बेटर रहेगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ा रिस्की है, तो आप पर छोड़ता हूँ, मुझे लगता नहीं कि यूज़ करना चाहिए। चलिए इस टीम को क्लोज करते हैं। दसवीं और आखिरी और फाइनल टीम हमें देख लेनी है। दसवीं और आखिरी टीम की बात करें तो रिचर्ड के बाद यहाँ पर मैंने तीन बैट्समैन, तीन ऑलराउंडर लिए हैं, जैसे कि आप देख ही पा रहे विकम, स्प्रिंगर, वॉरेल तीनों बेस्ट है। स्मिथ, एलन और मार्शल तीनों अच्छे खासे हैं ऑलराउंडर्स। तो अब बात करें तो यहाँ पर गेंदबाजी में डिपेंजा, डी करेंसी और जेड क्लार्क इस तरह से, और उसके बाद यहाँ पर कॉम कॉमरेत भी यहाँ पर रहेंगे मेरे पास। तो इस तरह से चार गेंदबाज मैंने इस टीम में लिए हैं। तो यहाँ पर कॉमरेड को ही इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ दोस्तों। साथ ही साथ वाइस कैप्टन की बात करूँ तो डिपेंजा को बनाने जा रहा हूँ। अगर आप डिपेंजा को कैप्टन और कॉमरेड को वाइस कैप्टन बनाना चाहे तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों। इनफैक्ट इसी तरह से बनाइएगा, क्योंकि मैंने शायद डिपेंजा को अभी तक कैप्टन नहीं बनाया था, लेकिन अगर बनाते हैं तो काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। ये टीम भी अच्छी है, मुझे लगता है ग्रैंड लीग और बड़ी लीग, स्मॉल लीग किसी भी लीग के लिए अच्छी हो सकती है, लेकिन फिर भी आप सोच समझ के यूज़ कीजिएगा। तो ये थी मेरी दस टीमें जो दोस्तों काफ़ी सोच समझ के बनाई है मैंने। I hope आपको ज़रूर पसंद आई होगी। थोड़ी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और साथ ही साथ टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सकूँ किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पे आपको किसको लेना है। साथ ही साथ और भी कुछ टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो ठीक है दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू और गुड बाय।